आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ Sandwich की recipe जिसे घर पे बहुत आसानी से बनाएंगे आप और ये इतने टेस्टी हैं। और उसी के साथ मैं लाई हूँ एक चटनी, जैसे कि बाज़ार में होती है ग्रीन कलर की एकदम गाढ़ी गाढ़ी चटनी, तो वो भी मैं आपको बताऊंगी। आवाज़ देखिए कितना क्रिस्पी बन के तैयार हुआ है, कोई मैंने इसे ग्रिलर पे नहीं बनाया है, ये देखिए तो, तो बहुत ही क्रिस्प और बहुत ही बढ़िया ये Sandwich बन के घर पे तैयार होंगे और इतने टेस्टी हैं ना कि एक बार आप बनाएंगे तो बाहर का खाना भूल जाएंगे। तो ये देखिए Sandwich को आप देख सकते हैं कितने बढ़िया लग रहे हैं देखने में, जितना देखने में अच्छे लग रहे हैं ना, खाने में उससे चार गुना अच्छे हैं। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ देखिए सबसे पहले मैंने कुछ सब्जियाँ ली हैं, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च, धनिया पत्ता, मिर्ची। तो ये मैंने आपको यहाँ पे एक एक टमाटर, सब प्याज और यहाँ पे लिया हुआ है। ये सारी चीज़ें, सारी सब्जियाँ हम मिक्सिंग बॉल में डाल देंगे। और यहाँ पे आप चाहें अपनी मर्ज़ी की सब्ज़ी ले सकते हैं, कॉर्न मिला सकते हैं, मशरूम मिला सकते हैं, बहुत सारी सब्जियाँ हैं जो आपको अच्छी लगे आप वो मिला सकते हैं। तो ये आप पे डिपेंड करता है कि इसमें आप कौन सी सब्जियाँ मिलाना चाहते हैं। बिल्कुल सिंपल मैं आपको बता रही हूँ, ये सबके ही घर में होता है। तो यहाँ पे आप चाहें तो शिमला मिर्च को भी अवॉइड कर सकते हैं, सिर्फ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च, धनिया का बना सकते हैं। यहाँ पे देखिए सब्जियों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिलाते हैं इसमें कुछ मसाले। तो इससे पहले मैं यहाँ पे मिला रही हूँ हाफ़ कप यहाँ पे पनीर मिला रही हूँ, जिसे मैंने ग्रेट करके रखा हुआ है। इससे टेक्सचर बहुत बढ़िया आएगा। आधा चम्मच यहाँ पे मिला लेंगे काली मिर्च का पाउडर, नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। इसी के साथ एक चौथाई चम्मच यहाँ पे डालेंगे चिली फ्लेक्स, एक चौथाई चम्मच यहाँ पे डालेंगे ऑरिगेनो। और ये सारी चीज़ें डालने के बाद ना अच्छे से यहाँ पे मिक्स कर लेंगे। तो देख रहे हैं ना आप कितना बढ़िया लग रहा है, कितना कलरफुल लग रहा है यहाँ पे। तो बस यहाँ पे हमें एक दो चीज़ें और मिक्स करनी है। इसके बाद हमारी जो फिलिंग है वो तैयार हो जाएगी। अच्छे से मैंने यहाँ पे इसको मिक्स कर लिया है और अब यहाँ पे मैं मिलाने वाली हूँ इसमें मेयो। तो यहाँ पे मैं एगलेस मेयोनीज़ बना मिला रही हूँ, दो तीन बड़े चम्मच। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया है और अब इसको यहाँ पे ना अच्छे से मिक्स करना है। तो यहाँ पे मिक्स कर लेते हैं। तो ये देखिए इससे बहुत ही बढ़िया टेक्सचर आएगा आपको। यहाँ पे इसमें कोई भी चीज़ डालने की ज़रूरत नहीं है, तो ऐसे ही बहुत बढ़िया यहाँ पे टेस्ट आने वाला है। तो बस यहाँ पे देखिए मैंने अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है, सारी सब्जियों में मेयोनीज़ अच्छे से मिल गया है। अब देखिए एक चीज़ मैं और मिला रही हूँ जिससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाएगा। एक चम्मच यहाँ पे मिला रही हूँ मैं पिज़्ज़ा सॉस। तो आप कोई भी कंपनी की यहाँ पे पिज़्ज़ा सॉस ले लीजिए, वो मिला दीजिए और ये इसका टेस्ट ना बहुत ही बढ़िया आ जाएगा। तो बस यहाँ पे अब ना इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। ये देख रहे हैं ना बहुत ही बढ़िया टेस्ट आ जाएगा। एक बार ये कॉम्बिनेशन आप ट्राई करके देखिएगा। तो यहाँ पे ये चीज़ें मैंने अच्छे से मिक्स कर ली हैं और यहाँ पे फिलिंग भी तैयार हो गई है। इसको फ्रिज में रख देंगे।
और तब तक बना लेते हैं चटनी। तो एक मैंने मुट्ठी पूरा धनिया ले लिया है, हरा धनिया। उसमें आधा का, एक चौथाई कप में डालूँगी पुदीना, चार पाँच लहसुन की कलियाँ, चार यहाँ पे हरी मिर्च डाल देंगे, एक चम्मच यहाँ पे भुना हुआ चना दाल डाल देंगे, उसी के साथ डालेंगे यहाँ पे आधा चम्मच जीरा, काला नमक डाल देंगे आधा चम्मच, नॉर्मल नमक डाल देंगे टेस्ट के अनुसार यहाँ पे, और इसी के साथ डालूँगी मैं आधा चम्मच यहाँ पे चीनी और यहाँ पे आधा लेमन जूस यानी नींबू का रस। चीनी इसलिए डाल रहे हैं ताकि बैलेंस हो जाए सारी चीज़ें। अब यहाँ पे देखिए मैं डाल रही हूँ आइस क्यूब्स, यहाँ पे डाल रही हूँ, पानी नहीं डालना है, यहाँ पे आइस क्यूब डालना है। इससे क्या होगा ना, चटनी एकदम गाढ़ी गाढ़ी बनेगी। तो यहाँ पे मैंने देखिए ब्रेड ले ली है, आप यहाँ पे ब्राउन ब्रेड भी ले सकते हैं, मैंने वाइट ब्रेड ली है। तो यहाँ पे ब्रेड मैंने देखिए असेंबल कर लिया है और अब मैं इस पर लगा रही हूँ बटर। तो बटर यहाँ पे अच्छे से लगा लेना है। आप चाहें तो बटर को अवॉइड भी कर सकते हैं क्योंकि मेयोनीज़ हमने डाला हुआ है और इसमें पनीर भी डाला हुआ है, लेकिन ऐसे डालेंगे अगर टेस्ट आपको बहुत बढ़िया चाहिए तो यहाँ पे बटर आप ब्रेड पे लगा लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पे मैंने देखिए अब यहाँ पे लगा रही हूँ मैं ग्रीन चटनी। तो अब चटनी का टेक्सचर देखिए कितना गाढ़ा चटनी है यहाँ पे बनके तैयार हुआ है। जैसे बाहर मार्केट में जब हम Sandwich खाते हैं तो बिल्कुल ऐसी ही चटनी होती है और घर पे नहीं वैसी बनती। तो मैंने आपको आज बता दिया कि ये चटनी कैसे बनाते हैं। अब जो फिलिंग है ना वो इसके ऊपर से लगा देंगे। तो ये जितनी फिलिंग्स अच्छे से भरेंगे ना उतना ही बढ़िया टेस्ट आने वाला है इसमें। तो यहाँ पे देखिए सारी फिलिंग्स जो है इस तरह से अच्छे से यहाँ पे तैयार कर लेंगे। तो पहले ब्रेड पे मैं लगा चुकी हूँ और दूसरे पे भी लगा देंगे। इसी तरीके से यहाँ पे Sandwich में फिलिंग भर लेंगे। तो यहाँ पे देखिए फिलिंग मैं अच्छे से यहाँ पे लगा चुकी हूँ। इसी तरीके से सारे सैंडविचेस तैयार करेंगे। तो यहाँ पे पहले मैं लगा देती हूँ यहाँ पे फिलिंग को अच्छे से। ये देखिए, तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है देखने में, खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। जैसे कि बच्चों को आप टिफ़िन में दे सकते हैं, लंच में दे सकते हैं, या कुछ नाश्ते में बना सकते हैं जब भी कुछ अगर कुछ समझ ना आ रहा हो तो। बस यहाँ पे देखिए फिलिंग मैंने अच्छे से यहाँ पे दोनों ब्रेड पे लगा ली है। अब ना ये देखिए दूसरा वाले ब्रेड पे भी हम अंदर की साइड में बटर लगा लेंगे। तो यहाँ पे देखिए बटर मैं लगा लेती हूँ और दोनों ब्रेड पे लगाना है और सेम इसी तरीके से मैं और भी यहाँ पे सैंडविचेस बना के तैयार करूँगी। तो यहाँ पे देखिए बटर मैं लगा चुकी हूँ। अब यहाँ पे इसको यहाँ पे इस तरीके से बंद कर देंगे। यहाँ पे देखिए Sandwich तैयार है। इसमें कोई भी चीज़ मिलाने की ज़रूरत नहीं है, ये वैसे ही बहुत टेस्टी लगेगा। तो यहाँ पे देखिए तैयार है और यहाँ मैंने इस तरीके से पांच Sandwich तैयार करे हैं। अब ऊपर से भी बटर लगा देंगे ताकि जब हम सेकें तो इसमें एक बढ़िया सा कलर आ जाए। अगर आप वैसे भी इसको सेकना चाहते हैं तो वैसे भी सेक सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए सारी ब्रेड पे बटर लगा दिया है। चलिए इसको करते हैं यहाँ पे अब ग्रिल। तो मैंने यहाँ पे देखिए ग्रिलर पैन लिया हुआ है।
तो मैं सोच रही थी दो एक साथ आ जाएंगे, लेकिन दो नहीं आने वाले इसमें। तो बटर ऊपर से लगा देंगे और ब्रेड को मैं कर दूंगी यहाँ पे Sandwich को बीच में, ताकि इस पे जो अच्छे से ये ग्रिलर के निशान जो है ना वो आ जाएं। तो यहाँ पे देखिए इसी तरीके से ब्रेड को हम लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकेंगे, हाई फ्लेम पे नहीं सेकेंगे। थोड़ा सा बटर साइड में भी डाल देते हैं। तो यहाँ पे देखिए पलट लेते हैं, आप देखते हैं कैसा कलर आया है इसका। ये देखिए वाह, कितना बढ़िया कलर आ गया है ग्रिलर का। आप इसे नॉर्मल तवे पे भी सेक सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसलिए सेक रही हूँ ताकि ये बाज़ार जैसा लगे, बहुत ही बढ़िया लगे। टोस्टर में भी सेक सकते हैं आप। तो यहाँ पे देखिए ये एक Sandwich बनके तैयार हो गया है। दोनों साइड से बहुत ही बढ़िया कलर इसमें आ गया है। इसी तरीके से हम यहाँ पे सारे Sandwich बना के तैयार करेंगे। ये देखिए एक Sandwich बन के तैयार है। दूसरा भी यहाँ पे इसी तरीके से बना के ऊपर से हम फिर बटर लगा लेंगे। बस यहाँ पे देखिए इसको पलट लेते हैं। बहुत ही बढ़िया घर पे आप Sandwich बना के तैयार कर सकते हैं। कहीं जा रहे हैं, एकदम नियर बाय जा रहे हैं, बहुत दूर नहीं जा रहे, पिकनिक पे जा रहे हैं, तो ये भी तब भी बना के ले जा सकते हैं। बहुत बढ़िया लगते हैं। कट कर लेते हैं यहाँ पे देखिए। तो दोनों को मैं इसी तरीके से कट कर लेती हूँ और बहुत ही क्रिस्पी Sandwich बनके तैयार होंगे। ऐसा नहीं है कि ये क्रिस्पी नहीं होंगे। और आप इसे जब ये ठंडे भी हो जाएंगे ना तब भी ये बहुत बढ़िया लगने वाले हैं। ऐसा नहीं है जब ये गर्म रहेंगे तभी अच्छे लगेंगे। तो ये बनने के बाद भी बहुत टेस्टी रहते हैं। इसको अगर आप काफ़ी देर तक रख भी देंगे तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया Sandwich बनके तैयार हुए हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट बॉक्स में मेरे को आप ज़रूर लिख के बताएं कि आपको वीडियो कैसी लगी। चलिए फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।